हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं हमारे लंच में एक ऐसी चीज़ बना रही हूँ जो एक तरह का पास्ता है, desi पास्ता महाराष्ट्र में फेमस है। इसे महाराष्ट्र में कहा जाता है shengole. तो अगर अभी तक आपने ट्राई नहीं किया है तो आप भी ट्राई करके देख सकते हैं, टेस्टी है और हेल्दी भी बहुत है। तो सबसे पहले हम आटा बना लेंगे, जिसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा गेहूं का आटा। नेक्स्ट इसमें जाएगा थोड़ा सा जवार का आटा और बेसन। तो तीन तरह का आटा हमने यहाँ पर यूज़ किया है। फिर साथ में थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और टेस्ट के हिसाब से नमक। अब इसका हमें आटा गूंदना है। मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदे, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं। तो उस हिसाब से ही आप इसमें पानी डालें और इसका आटा गूंद लें। सिंपल सी रेसिपी है लेकिन एक कंप्लीट मील हो जाता है। ये आप लंच में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं, नाश्ते में भी बना ही सकते हैं। तो ये आटा मैंने गूंद लिया है, इसे थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ ताकि आटा ऊपर से सूखे ना। आटे को ज़रूर आप दस से पंद्रह मिनट कम से कम रखें। ऐसा करने से आटा सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगा। थोड़ा सा ज़्यादा भी रख दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आटा फिर से थोड़ा सा गूंद लें, इससे एकदम स्मूथ हो जाएगा। अब इसके बाद हमें इसका पास्ता बनाना है, यानी हमें इसके shengole बनाने हैं। तो आपको लोइयाँ तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। पूरी जो बड़ी सी लोई है इसे आप इस इस तरह से खींचना शुरू कर सकते हैं और ऐसे रोल करें। तो रोल करते करते ही इसे आप तोड़ तोड़ के इसके सर्कल्स बना सकते हैं। आपको कितनी इसकी मोटाई चाहिए उसके हिसाब से आप मोटा पतला जैसा इसे रखना चाहें वैसा रख सकते हैं। ये shengole राहिन ने भी बहुत शौक से खाता है। राहिन ने इसे मोटे वाले नूडल्स बोलता है। तो बच्चे अपना अपना अलग अलग नाम रख लेते हैं। तो ऐसे आपको इसके एंड्स को पिंच करना है और ऐसे ही इसे रोल करते रहें और एंड्स को पिंच करें और ऐसे ही शेप्स बन जाएंगे, सर्कल सर्कल या थोड़े से ड्रॉप के शेप में। तो कितना मोटा या पतला चाहिए उसके हिसाब से आप इसे बनाएं। बहुत ज़्यादा बड़ा सर्कल ना बनाएं और थोड़ा सा पतला ही रखें हो सके तो। तो इससे ज़्यादा पतले मैंने नहीं किए, नॉर्मली हम इतने ही थिकनेस के बनाते हैं। अब तड़के के लिए कढ़ाई में जाएगा तेल। तेल अच्छे से गर्म होने दें और तेल गर्म होने पर इसमें डालें राई और ज़ीरा। तो बहुत ही बेसिक तड़का लगता है, इसमें टमाटर भी नहीं डलता है। जैसे ही राई और ज़ीरा चटकने लगे इसमें आप प्याज डाल दें। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने यूज़ किए हैं। तो अच्छे से अगर प्याज डालेंगे तो काफ़ी अच्छी बढ़िया सी इसकी जो ग्रेवी है, सूप है, इसका बन जाएगा। प्याज हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई करें और फिर अदरक लहसुन का पेस्ट फ्राई करें लगभग एक मिनट। फिर डालें हल्दी और इसे इस तरह से फ्राई कर लें। तो बहुत ही अच्छा टेस्टी चटपटा सा ये बनता है। इसमें जाएगी अब लाल मिर्च और इसे मिला लेंगे। तो सिंपल से मसाले इसमें डाले हैं, इसमें गरम मसाला वगैरह नहीं यूज़ करेंगे। एक और मसाला है जो यूज़ करने वाले हैं हम और उस मसाले से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट ऐड हो जाता है। तो अब इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक नमक टेस्ट के हिसाब से डालें। हमने जो हमारा पास्ता है, shengole है, उसमें भी नमक डाला हुआ है। यहाँ पर मैं इमली की चटनी डाल रही हूँ। अगर चटनी बनी हुई नहीं है तो इमली को पानी में भिगो कर डालें और हल्का सा एक चम्मच आप इसमें गुड़ डालें। लास्ट में डालें सांबर मसाला। तो सांबर मसाला ही है जिससे इसमें बहुत अलग और अच्छा टेस्ट ऐड हो जाता है। जैसे ही सूप में उबाल आने लगे, इसमें आप इस तरह से ये shengole पास्ता डाल दें। इसमें जो हमने आटा वगैरह यूज़ किया है ये अच्छे से पकना चाहिए। तो आप ये shengole जो है इसे पंद्रह से बीस मिनट इसे ऐसे उबाल आने दें। ढक के भी आप चाहें तो पका सकते हैं। और इसमें जो पानी है इसकी कंसिस्टेंसी आपको कैसी चाहिए आप पर डिपेंड करता है। आपको थोड़ा सा लिपटवा टाइप का चाहिए तो वैसे रख सकते हैं, ज़्यादा सूपी चाहिए तो ज़्यादा पानी रख सकते हैं। तो मैंने इसे इस तरह से रखा है, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं है। अगर आप इसे रख देंगे टिफ़िन वगैरह में तो ये और लिक्विड को सोक कर लेगा। तो उस हिसाब से आप इसे बनाएं, गर्मा गर्म सर्व करें। ऊपर से इसमें डालें थोड़ा सा हरा धनिया, तो बहुत ही कमाल का लगता है। कंप्लीट मील है। कभी कुछ सूझ नहीं रहा है, कोई सब्ज़ी घर पर नहीं है और आपको कुछ फटाफट बनाना है जो हेल्दी भी हो, टेस्टी भी हो, तब आप ये बना सकते हैं।